Hi everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेक्शन 498 ए के बारे में। अक्सर लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिर सेक्शन 498 ए क्या है, इसमें कब अरेस्ट किया जा सकता है, किस किस को अरेस्ट किया जा सकता है और उसमें कितने साल की सज़ा हो सकती है, ये ट्रायल कितने सालों तक चल सकता है और अगर वाइफ ने झूठा केस दर्ज करवा दिया है तो उसके खिलाफ कौन से काउंटर केस फाइल किए जा सकते हैं। आज हम इन सभी सवालों को समझेंगे, लेकिन इन सवालों को समझने के लिए हमें पहले ये समझना होगा कि आखिर सेक्शन 498 ए क्या है। आईपीसी के सेक्शन 498 ए में ये कहा गया है कि जो कोई भी किसी महिला का पति या पति का रिश्तेदार होते हुए ऐसी महिला के साथ क्रूरता करेगा तो उसे कारावास की सज़ा होगी जिसे तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है। अगर हम आम भाषा में समझने की कोशिश करें कि सेक्शन 498 ए आखिर क्या है, तो इसका मतलब है कि पति और उसके रिश्तेदार अगर पत्नी पर किसी भी प्रकार की क्रूरता करते हैं तो उन्हें तीन साल तक की जेल हो सकती है या उनके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। सवाल आता है कि सेक्शन 498 ए को लाने की क्या आवश्यकता थी। तो शादीशुदा महिलाओं के साथ बहुत क्रूरता होती है और उसी क्रूरता की वजह से कई बार वो आत्महत्या कर लेती थी, दहेज हत्याएं होती थी और इन्हीं सबको रोकने के लिए सन उन्नीस सौ तिरासी में आईपीसी में सेक्शन 498 ए को ऐड किया गया था ताकि ऐसी दहेज हत्याओं को रोका जा सके। फिर सवाल आता है कि सेक्शन 498 ए में आखिर गिरफ्तारी का आधार क्या है, क्योंकि सेक्शन 498 ए एक कॉग्निजेबल यानी कि संज्ञेय अपराध है, इसलिए पुलिस इसमें आपको अरेस्ट कर सकती है। अगर पुलिस को कोई ऐसी कंप्लेंट मिलती है जिसमें 498 ए के एविडेंस दिए जाते हैं और जिससे ये साबित हो जाता है कि पति और उसके रिश्तेदारों ने पत्नी के साथ क्रूरता की है, तो ऐसे केसेस में सेक्शन 498 ए के तहत अरेस्ट किया जा सकता है। लेकिन क्या सेक्शन 498 ए में ऐसे ही अरेस्ट कर लिया जाएगा? नहीं। सेक्शन 498 ए एक गैर जमानती और संज्ञेय अपराध है, यानी कि ये एक नॉन कॉग्निजेबल और नॉन बेलेबल ऑफेंस है। लेकिन ऐसे कई जजमेंट्स हैं जैसे कि Arnesh Kumar versus state of Bihar, जो कि सुप्रीम कोर्ट का एक लैंडमार्क जजमेंट है। इन सब जजमेंट्स के आने के बाद सेक्शन 498 ए में जनरली किसी को अरेस्ट नहीं किया जा सकता। अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि आरोपी यानी कि जो पति और उसके रिश्तेदार हैं वो इन्वेस्टिगेशन में शामिल नहीं हो रहे हैं, कॉपरेट नहीं कर रहे हैं, या वो भाग सकते हैं, या पत्नी को बहुत ज़्यादा चोटें आई हैं, तो ऐसे केसेस में पुलिस पति और उसके परिवार वालों को अरेस्ट कर सकती है, लेकिन उन्हें अपने उच्च अधिकारियों जैसे कि डीसीपी की परमिशन लेनी होगी और रिकॉर्ड करना होगा कि रीजंस क्या हैं जिनकी वजह से पति या उसके परिवार वालों को अरेस्ट किया जा रहा है। जनरली 498 ए में अब अरेस्ट नहीं किया जाता।
लेकिन अगर पति को लगता है कि उसको अरेस्ट किया जा सकता है, उसके खिलाफ सेक्शन 498 ए में केस दर्ज हो गया है, तो ऐसे केसेस में पति को तुरंत किसी अच्छे वकील से मिलना चाहिए और अग्रिम जमानत, जिसे कि हम एंटीसिपेटरी बेल कहते हैं, उसके लिए अप्लाई किया जाना चाहिए। वैसे होना तो ये चाहिए कि सेक्शन 498 ए को अब जमानती अपराध में बदल दिया जाए और असंज्ञेय अपराध में बदल दिया जाए, क्योंकि बहुत सारी महिलाएं अब इस सेक्शन का मिसयूज़ करने लगी हैं। अब अगर किसी भी महिला को अपने पति या उसके रिश्तेदारों से बदला लेना है तो वो सबसे पहले सेक्शन 498 ए में केस दर्ज करवा देती है। कई बार तो ये देखने में आता है कि पचानवे साल की, अट्ठासी साल की, सत्तर साल की महिलाएं जो शायद हिल भी नहीं सकती, या परिवार की वो नंद या भाभियां जो अलग रहती हैं, दूसरे देश में रहती हैं, दूसरे शहर में रहती हैं, उनको भी केसेस में दर्ज, गलत केसेस में सेक्शन 498 के झूठे केस में फंसा दिया जाता है। अगर परिवार का कोई मान लीजिए देवर है या नंद है, वो सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहा है, तो सबसे पहले उनका नाम डाल दिया जाएगा। कोई भी बूढ़ा सास ससुर है, अगर वो चलने की हालत में नहीं है, फिर भी उनके ऊपर क्रूरता का केस लगा दिया जाता है सेक्शन 498 ए का कि उन्होंने हमें मारने की कोशिश की, हमें जान से मारने की कोशिश की। ऐसे केसेस उनके ऊपर ऐसे you know आरोप लगा दिए जाते हैं जिनको कोर्ट भी समझता है कि ये बहुत गलत आरोप लगा दिए गए। तो ऐसे केसेस में क्योंकि हर किसी को अरेस्ट नहीं किया जाना चाहिए, लड़कियां मिसयूज़ भी बहुत करती हैं, इसीलिए भी कहा गया कि सेक्शन 498 ए में अब डायरेक्ट अरेस्ट नहीं होगा अनलेस पुलिस रीजंस रिकॉर्ड करे कि क्यों अरेस्ट किया जा रहा है और उच्च अधिकारियों से पहले परमिशन लेगी तभी अरेस्ट किया जा सकता है। तो ज़्यादा सेक्शन 498 ए में डरने की ज़रूरत नहीं होती। अगर आपको लगता है 498 ए में केस दर्ज हो गया तो सीधा आप अपनी एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर बात आती है कि 498 ए में गिरफ्तारी के लिए पुलिस की क्या प्रक्रिया होती है। तो सबसे पहले पुलिस आरोपी को इकतालीस ए, फोर्टी वन ए के तहत नोटिस भेजकर इन्वेस्टिगेशन में शामिल होने के लिए बुलाती है। यदि आरोपी सहयोग नहीं कर रहा या पुलिस को लगता है कि हिरासत में लेकर पूछताछ करना ज़रूरी है, तो ऐसे व्यक्ति को अरेस्ट करने के लिए डीसीपी से या उच्च अधिकारियों से परमिशन मांगी जाती है और वो रीजंस को रिकॉर्ड करा जाता है कि क्यों अरेस्ट किया जा रहा है। और अगर डीसीपी या उच्च अधिकारियों ने परमिशन दे दी तो फिर अरेस्ट किया जा सकता है। इसीलिए मैंने आपको पहले बताया कि एंटीसिपेटरी बेल यानी कि अग्रिम जमानत, अगर सेक्शन 41 ए में आपको नोटिस मिल गया है या 498 ए के तहत आपके ऊपर केस बन गया है तो सीधा आप एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई करें। उसके बाद सेक्शन 498 ए के तहत कंप्लेंट कौन करवा सकता है, तो शादीशुदा महिला ही सिर्फ सेक्शन 498 ए में कंप्लेंट फाइल करवा सकती है।
गर्लफ्रेंड या आपकी दूसरी पत्नी, जैसे कि आपने अपनी पहली पत्नी से बिना तलाक लिए दूसरी शादी कर ली तो वो कंप्लेंट नहीं फाइल करवा सकती सेक्शन 498 ए में। अगर आप लिव इन में रह रहे हैं तो लिव इन पार्टनर नहीं करवा सकती। सिर्फ शादीशुदा महिला ही अपने पति और पति के रिश्तेदारों के खिलाफ सेक्शन 498 ए में केस दर्ज करवा सकती है और उसके लिए उसे साबित करना होगा कि उसके साथ क्रूरता हुई है। ऐसा नहीं कि अगर कुछ नहीं हुआ, हल्का सा लड़ाई झगड़ा हो गया नॉर्मल बातों पे तो जाकर सेक्शन 498 ए में केस दर्ज हो गया, ऐसा नहीं होता। क्रूरता होनी चाहिए। क्रूरता ज़रूरी नहीं है कि शारीरिक हो, अगर मानसिक क्रूरता हुई है तो भी सेक्शन 498 ए में पति और उसके रिश्तेदारों के खिलाफ सेक्शन 498 ए में केस दर्ज करवाया जा सकता है। उसके बाद सेक्शन 498 ए में सवाल आता है कि अग्रिम जमानत क्या है और उसके लिए क्या प्रक्रिया है। जैसे ही आपके खिलाफ सेक्शन 498 ए में केस दर्ज हो गया तो पुलिस आपको अरेस्ट कर सकती है, इसका आपको डर रहता है। जनरली पुलिस अरेस्ट नहीं करती, लेकिन फिर भी आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप 498 ए में अग्रिम जमानत, जिसे कि एंटीसिपेटरी बेल कहते हैं, ले लें। आप किसी अच्छे वकील से मिलिए और 498 ए में अग्रिम जमानत के लिए आवेदन करिए और आपको फिर पुलिस अरेस्ट नहीं कर पाएगी। उसके बाद सवाल आता है कि सेक्शन 498 ए आखिर कितने साल चल सकता है। सेक्शन 498 ए का केस हो या कोई भी दूसरा केस हो, वो कितने साल चलेगा इसका जवाब आपको कोई नहीं दे सकता, क्योंकि कोई भी टाइम लिमिट नहीं है। ये 4 साल, 5 साल, 10 साल या 15 साल भी चल सकता है। इसलिए अगर आपके खिलाफ सेक्शन 498 ए का केस दर्ज हुआ है या फिर आपकी वाइफ आपसे तलाक लेना चाहती है तो आप सारे केसेस को उनको कहें कि वो आपसे सारे जो केसेस आपके ऊपर लगाए गए हैं उनको वापस ले लें और आप म्यूचुअल डिवोर्स की तरफ चले जाएं, यानी कि आपसी सहमति से तलाक ले लें। फिर एक सवाल आता है कि क्या सेक्शन 498 ए में जो केस हुआ है उसको रद्द किया जा सकता है? आप सेक्शन 482 में हाई कोर्ट में क्वेश्चन पिटीशन लगा सकते हैं, जहाँ पर अपना केस क्वेश्चन के लिए डाल सकते हैं। वाइफ अपना के आपके ऊपर जो 498 ए का केस डाला है उसे वापस ले सकती है और फिर आप म्यूचुअल डिवोर्स में भी जा सकते हैं। क्या आईपीसी की धारा 498 ए के तहत मामला दर्ज होने के बाद आरोपी को तुरंत गिरफ्तार किया जा सकता है? अगर कोई गंभीर चोट नहीं है, आरोपी पुलिस के साथ इन्वेस्टिगेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है, पूरा कोऑपरेट कर रहा है, तो बहुत कम चांसेस है कि पुलिस आपको अरेस्ट करेगी। इसके अलावा महिला को भी सेक्शन 498 ए में अरेस्ट किया जा सकता है, इसलिए आप हमेशा कोशिश करें कि 498 ए में केस दर्ज हुआ है तो जल्द से जल्द जाके महिलाओं के लिए भी अपने परिवार की बेल ले ले, क्योंकि किसी को भी अरेस्ट किया जा सकता है। अगर क्रूरता हुई है, महिलाओं को बहुत ज़्यादा चोट है, जो आपकी पत्नी है उसको बहुत ज़्यादा चोट आ गई है, अगर आपने मारा पीटा या आपके परिवार की किसी महिला ने उसके साथ क्रूरता की है तो हो सकता है पुलिस अरेस्ट कर ले। इसलिए हमेशा पुलिस के साथ कॉपरेट करें इन्वेस्टिगेशन में। जब पुलिस आपको बुला रही है थाने जाएं, पूरे अपने स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड करवाएं और किसी अच्छे वकील से मिलकर जमानत, अग्रिम जमानत ले लें। उसके अलावा महिलाओं का सवाल आता है कि 498 ए का मामला कहाँ दर्ज किया जा सकता है? 498 ए का मामला आप कहीं भी दर्ज करवा सकते हैं, जहां आप रहती हैं वहां भी दर्ज करवा सकती हैं, जहां आपके साथ क्रूरता हुई वहां, या अगर शादीशुदा जो महिला है वो अपने मायके चली जाती है तो वहां से भी करवा सकती है। अगर मान लीजिए किसी दूसरे शहर में चली जाती है, वहां पर वो जॉब करने लगती है तो वो उस जगह से भी केस दर्ज करवा सकती है सेक्शन 498 ए का। फिर सवाल ये आता है कि अगर पत्नी ने सेक्शन 498 ए को मिसयूज़ किया है, गलत झूठा केस दर्ज करवा दिया पति पर, तो पति क्या कर सकता है? इसके बदले में पति क्या कर सकता है? ब्लैकमेलिंग का केस दर्ज करवा सकता है अपनी पत्नी के ऊपर कि मेरे ऊपर झूठा 498 ए का केस दर्ज करवाया है। इसके लिए वो पत्नी के ऊपर भी एफआईआर करवा सकता है। लेकिन ज़्यादातर केसेस में पुलिस ऐसी एफआईआर लिखती नहीं है। लेकिन अगर आपके पास पूरे एविडेंस हैं कि आपके ऊपर झूठा केस लगाया है, मान लीजिए आपकी पत्नी ने कहा है 498 ए की कंप्लेंट पे कि इस दिन इस तारीख को मेरे पति ने मुझे बहुत बुरी तरीके से मारा था, लेकिन उस समय आप कहीं दूसरे शहर में थे, आप किसी दूसरी जगह पर थे, आपके पास पूरा एविडेंस है, तो आप अपनी पत्नी के ऊपर भी केस दर्ज करवा सकते हैं। और अगर ट्रायल में ये साबित हो जाता है कि केस झूठा है, केस डिसमिस हो जाता है, तो आप अपनी पत्नी के ऊपर मानहानि यानी कि डिफेमेशन का केस भी दर्ज करवा सकते हैं और सेक्शन 192 में भी केस दर्ज करवा सकते हैं। तो ये सारे सवाल थे जो अक्सर 498 ए के केसेस में लोग हमसे जानना चाहते हैं। अगर आपके पास भी ऐसा ही कोई सवाल है या आप, तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं। धन्यवाद।